अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। नाज़रीन, पांडे के बारे में आप जानते होंगे, शायद कि आपने पांडे को हकीकत में देखा भी हो। अगर आपने पांडे को हकीकत में कहीं देखा है तो आप कमेंट में ज़रूर बताइएगा कि आपने उसको कहाँ देखा है और किस अंदाज से देखा है। नाज़रीन, पांडे का आलमी दिन सत्रह मार्च को मनाया जाता है। हर साल सत्रह मार्च को पांडों का आलमी दिन मनाया जाता है। अब बात यह है कि पांडे बांस खाते हैं और इतनी सख्त ये लकड़ी होती है, लेकिन वो जीते कैसे हैं? बांस खाकर वो कैसे जीते हैं? साइंसदानों ने बड़े बड़े पांडों के सिर्फ बांस खाकर ज़िंदा रहने के पीछे अहम वजह मालूम कर ली है। तहकीककारों को पता चला है कि पांडे बांस की छोटी टहनियों और पत्तों पर इसलिए गुजारा कर लेते हैं कि वो इंतहाई कम मिकदार में तवानाई सर्फ करते हैं। एक बालिग panda अपनी जिसामत के दीगर जानवरों के मुकाबले में तकरीबन अड़तीस फ़ीसद कैलोरीज खर्च करता है। साइंसदानों को मालूम हुआ है कि इस रीछ की सुस्त रवी का ताल्लुक थायराइड हार्मोन्स की कम सतह से जुड़ा हुआ है। साइंसदानों को तवील अरसे से इस बात में गहरी दिल, दिलचस्पी थी कि काले और सफ़ेद रंग का यह ममालिया जानवर बांस जैसी मुश्किल से हज़म होने वाली खुराक पर कैसे जीता है। गो के इसके मैदे में हर किस्म की ग़िज़ा खाने वाले जानवरों के बैक्टीरिया आज भी पाए जाते हैं। पांडे ऐसे ही जानवरों की इर्तिकाई शक्ल हैं। ताहम नई तहकीक इस राज पर रोशनी डालती है। तहकीककारों ने पांच ज़ेर निगरानी और तीन जंगल में रहने वाले पांडों में रोज़ाना की बुनियाद पर तवानाई के इस्तेमाल और ख़र्च को देखा। उन्होंने देखा कि पांडे अपने हम जिस्म दीगर ममालिया जानवरों के मुकाबले में अठतीस फ़ीसद तवानाई सर्फ करते हैं। रीछ की शक्ल का सुस्त रो ऑस्ट्रेलवी जानवर पांडों के मुकाबले में उनहत्तर फ़ीसद तवानाई इस्तेमाल करता है और इतनी तवानाई का इस्तेमाल इसकी जिसामत के दीगर जानवरों में आम है। पांडों के सुस्त अतवार का बराह रास्त मुवाज़ना जनूबी अमरीका के तीन पंजों वाले काहिल ममालियों में से है, जिनमें तवानाई का इस्तेमाल पांडों की तरह बहुत कम है। जब तहकीककारों ने पांडों की हरकत की रफ्तार की पैमाइश की तो उन्हें मालूम हुआ कि वो सिर्फ उनचास फ़ीसद वक़्त में मुतहर्रिक होते हैं। जब ये पांडे हरकत करते हैं तो इनकी औसतन रफ्तार एक घंटे में बीस मीटर से भी कम है। और इस एक तहकीक हुई है और उस तहकीक तहकीक के सरबराह उनका कहना है कि पांडे जिस्मानी हरकत पर बहुत तवानाई कम तवानाई खर्च करते हैं।
इसमें बहुत सी तवानाई उनकी बच जाती है, लेकिन इनके मेटाबॉलिज्म की रफ्तार कम होने की वजह से सिर्फ इनकी हरकत की कमी ही नहीं, बल्कि एक मुतहर्रिक पांडे के मेटाबॉलिज्म की रफ्तार मुकम्मल तौर पर साकिन इंसान की निस्बत से भी कम है। प्रोफेसर जान के मुताबिक हमें ये पता चला है कि पांडों में मेटाबॉलिज्म की सुस्त रफ्तार का ताल्लुक थायराइड हार्मोन्स की इंतहाई कम सतह से भी है और ये थायराइड हार्मोन्स की इस जिनियाती तब्दीली से मुतालिक है जो सिर्फ पांडों में ही पाई जाती है। तहकीककारों ने यह भी बात दरियाफ्त की कि पांडों का दिमाग, जिगर और गुर्दे दीगर रीछों के मुकाबले में निस्बतन छोटे होते हैं। डब्ल्यू डब्ल्यू एफ के मुताबिक चीन के जंगलों में तकरीबन 1800 पांडे बाकी हैं। ये तहकीकात साइंस नामी जरीदे में शाये हुई थी। नाजरीन, ये थी आज की हमारी maloomat पांडे से मुतालिक कि आया पांडे बांस खाते हैं लेकिन वो जीते कैसे हैं, उसके मुतालिक थी। और साथ में आपको पांडे का आलमी दिन भी बताया गया। अगर आपको कुछ maloomat में इजाफा हुआ हो और आप महसूस हुए हों, आप वीडियो को लाइक और शेयर कर दिया करें, चैनल को सब्सक्राइब कर दिया करें। मिलते हैं एक और वीडियो के साथ, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।